पर प्रेइन की गिरानुज्स को शेया पंतलिज़िंज ऊणिधी हमने देखी तो हम देखेंगे ईनटोनेम जोंकि हमारे ssc cgl chsl ssc cpo और व्यापम और बैंक में जो कि पूछे जाने वाले questions है वह हम देखेंगे कि कौन-कौन से questions पूछे जाते हैं तो अगर आप मेरा यह पार्ट देख रहा है तो पहले आप तक पहुच जाएगा चलिए आज हम स्टाइट करते हैं हमारा सेशन फर्स कुछन हमारा विट्ट्रो तो जो मतलब होता है वह होता है है रिड्वांस करना तो विड्ट्रो का ऑपोजित बताने हमें क्योंकि एंटो नेम हम पढ़ रहा है तो इसका जो अपोजित होता है वह होता है एड्वांस और एड्वांस क्या हो जाएगा इसका सही पक्रेश्रों फिल नेक्स्म में कि टीक्स कोशन नेक्सशन है सीक्रेटर्थ सीक्रेट कह आपोजटी होगा उसको बोलते हम हुआ तो इसका जो ऊह सई हांसर होगा एंटोनेम होगा वहां ओग लिए ओप्षण होगा इसका और यह हो जाएंगा तो जो हो जाएंगे इसके सीक्रेट के मतलब होता है जो उसका सिनोनैय हो जाएगा और हींडन वी लेकिन जो एंक्तोनार होगा और इसका सई होगा है कि तो नहीं कूछ नहीं होगा जीलिट्व लेकिन जो एंक्तोन अपोजिट हो जाएगा को नेफ्ट नेक्सट उम्पार्श नियुमिनडश मतलब लाइट है और इसका आपउसे नियुट्स नियुल से और मतलब होता है strong feeling of fear इसको strong feeling of fear भी बोलते हैं और इसका जो opposite होगा वह होता है contempt contempt इसका सही answer होगा या इसको बोलते है reputable और इसको बोलते unreputable तो यह आपको याद रखना है ओके नेक्स देखते हैं हम नेक्स जो पूछा गया है पिट मतलब होता है गड़ा और इसका जो opposite होगा वह होगा peak क्योंकि peak होता है जो peak value रहती है उपर peak point जिसको बोलते है और गड़ा नीचे तो इसका एंटोनेम जो होगा वह यह बी होगा नेक्स देखते है रोटंड रोटंड मतलब होता है चबई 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 और इसका एंटोनेम होगा thin तो हमें इसका aansər हो जाएगा नेक्स देखते है टेलेट है टेलेंट यह प्रसक्फो पोजित होगा inability सईनवन उसका ability होगा और इंटोनेम हो जाएगा उसका inability इनवनेम उसका क्या हो यह इसका सई एंड़ोनेम होगा इस देखते हैं ब्रेजन मतलब होता है बिना किसी शर्म के काम करना बेश्पल बेश्पल होता है शर्मीला BRASAN मतолब होता है बेशंग और बेशपल होता है शरमीला तो इसका अपोजिट यह हो जाएगा EXPECT मतलब होता है उम्मीद करना और DISEPEAR होता है ना उम्मीद करना तो इसका answer होगा DISEPEAR यह हो जाएगा इसका ENDONYM Clear? सही ENDONYM इसका यह हो जाएगा ritis टHz लोत मतलब होता है घर ना करना वाल मतलब होता है इसका मतलब होता है गरना करना किसे से े से नफर्थ करना चीश को बोल सकते हैं ँसका मालडीडरस होता है इसका मीनिंग होता ह日 two तो फ्रेग्रेंड को बोलते हम सुगंद तो इसका मतलब होता है दुर्गन तो इसको बोलते है सुगंद तो इसका अपोजेट यह हो जाएगा next is expound expound का मतलब होता है explain करना किसी भी चीज को explain करना और इसका अपोजेट हो जाएगा इसका होता है और इसका होता है इसका ये हो जाएगा सूद को बोल सकते हैं हो सकता है नेक्समी अझेक मतलब मतलब कम करना किसी बीचीज़ को कम और ऑग्मेंट यह होता है कम करना इसकα इंख कम करना इसको कम करना और इसका उसकते ृब fifteen नेक्स देखते हैं डर्थ का मतलब होता है कमी किसी चीज में की कमी हो जाना ठीक है और इसका जो अपोजिट होगा अबेंडेंस मतलब इसका मतलब क्या होगा उसमें कमी हो रही है तो इसमें क्या होगा इंक्रिमेंट होगा, इनफ होगा, तो इसका अपोजिट यह हो जाएगा, नेस्ट, पीग्ड, पीग्ड मतलब होता है, इसका मतलब होता है, कि डर के मारे चेला पीला पड़ जाता है, तो इसका मतलब होता है, पीग्ड, तो इसका जो एंटोनेम होगा, वो होगा, रडी, और एक्स्टेंड जो होगा उसका एंटोनेम हो जाएगा तो अभी हम एंटोनेम पढ़ रहे हैं तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा एक्स्टेंड हो जाएगा क्या है कि नेच्ट देख्ते नेक्स कोशन नहीं केंडर केंडर का मतलब होता है प्रजविलीत करना मतलब इंकरेज करना किसी पी चीज़ को लेजंगें चैब मतलब होता है discourage करना नेक्स्ट दिखते हैं मीगर मतलब होता है बहुत ज it जैनल देखते हैं Next इसका और tak मतलब होता है ऊशिक्षित और intellectual का मतलब होता है 16 तो simple है इसका opposite पता चल जाएगा मैं देखते हैं तो intellectual इसका answer हो जाएगा जेनित यह बहुत ही ज्यादा important वर्ड है SSC की point office से देखे तो इसका मतलब होता है जेनित का मतलब होता है peak मतलब highest point peak value और जिसको opposite होगा नादिर जो की सबसे bottom value रहेगी नीचे की value उसको बोलेगे नादिर इसका opposite हो जाएगा next देखते है जर्मेन जर्मेन का मतलब होता है relevant इसका मतलब होता है तो इसका opposite क्या हो जाएगा हो जाएगा नेक्स लेखते है नेक्स से इरास सीबल इसका मतलब होता है बहुत जल्दी एंग्री होना इसका मतलब होता है बहुत जल्दी गुस्ता आ जाना किसी को इसका opposite हो गया जो दिया है इसका मतलब होता है मूर्ख इसका मतलब होता है मूर्ख ठीक है नेक्स देखते हैं एब्रोबेट मतलब होता है अप्रूव करना किसी चीज को अप्रूव करना और इसका opposite हो जाएगा कंडेम मतलब होता है refuse करना एफ्रोबेट मतलब अप्रूव करना किसी चीज को और इसका मतलब होता है refuse करना मना करना तो इसका सही एंटर्णेम यह हो जाएगा नेक्स्ट है इंप्रोविडेंट मतलब होता है जो careless रहता है अपने मनी से जिसको मनी जो रहती है वो careless रहता है उसका meaning हो जाएगा जो की जिसको care नहीं हो मनी की उसका मतलब इंप्रोविडेंट तो इसका जो अपोजेट होगा वह होगा cautious cautious मतलब होता है बहुत ही careful तरीके से मनी का यूज करना तो इसका मतलब होता है कोशेश तो इसका opposite यह हो जाए नेक्स्ट है डिमर मतलब होता है politely reject करना किसी भी चीज को मना करना कि भाई ऐसा किसी भी चीज अगर कोई help मांगता है अगर आप वो नहीं कर सकते तो पॉलाइटली आप मना करते तो उसको बोलते डिमर और इसका opposite होगा इंब्रेंस मतलब होता है है और मैं मूर्क फुलीश इसका मतलब होता अप फुलीश तो इसका opposite क्या होजागा कि बहुत ही है यह मतलब स्पुलिश और मतलब इसमें अप सेंस हो प्लुशन के न Eli department dot कंदाम हो या उसका मतलब होता है तो इसका ऑपोसेट क्या हो जाएगा एक्टिव नुट एकिट इसका क्या होता है मीनिंग को उस डिट जी लेजी हो तो इसका वह में सब्सक्रों होगा एक हिस वाला वह व्आ है और 6-0 अ traffic सब्सक्राइब नेखते हैं सटोडियर मतलब होता है सब्सक्राइब क्लोज जो और इसका जो अपोजिट होगा होगा होमेड क्लोज तो इसको इसका अपोजिट हो जाएगा हुआ है सेपियंड सेपियंड मतलब होता है कॉंप्लेक्स इसका मतलब होता है कॉंप्लेक्स तो इसका जो इंट्रो जागा सिंपल है ч घैकिन से जो मीनिंग होता है माड़िट जो वह फिरलेटेट्ट दू मॉर्निंग इसको बोलते हैं ओपकेрахakt निकलता मौनिंग से द्किलता है इसका मतलब होगा करतू सब्सक्राइब मतलब होता है इवनिंग एव्य कुरें यह मॉनिंग एवनिंग मतलब होता है गरीब तो इसका है वह होगा कि एन्ट्र नेट्स वहता हम वल्थी कि वेल्थी मतलब होता है अमीर तो यह इसका क्या हो जाएगा एंटो नेंटो नें हो जाएगा दाश्कूशन है हमारे आज का सेक्ष्टन का तो वह है सूपर सिल्यस सूपर्शीलिश मतलब होता है इगोईस्ट परसन जिसको ओवर कॉंफिडेंस अपने पर और इसका अपोजिट यह हो जाएगा आप सबीको तो मरे वीडियो पसना आए होगा अगर आपको अपने मेरी वीडियो को पता चल जाएगा कि मेरा वीडियो जो है ओ आपको अच्छा लगा या नहीं थेंक्यू